नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
मंगलवार 2 अप्रैल 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रमजान 22, अयन उत्तरायण ऋतु बसंत मास चैत्र पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि अष्टमी जय संज्ञक तिथि रात्रि आठ बजकर नौ मिनट तक, तदनंतर नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि है। अष्टमी तिथि में मनोरंजन के कार्य, नाचना गाना, रक्त परीक्षण, अलंकार, युद्ध, शस्त्र धारण, वास्तुकर्म और चित्रकारी आदि विषय कार्य यथा आवश्यक सिद्ध होते हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि दस उनचास तक, तदुपरांत उत्तराषाढ़ा ध्रुव व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में कुआं, बावड़ी, कृषि विग्रह जेल से छोड़ना, साहसी कार्य व पेड़ काटना आदि कार्य शुभ सिद्ध होते हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग परिग नामक नैसर्गिक अशुभ योग शाम छह पैंतीस तक, तदनंतर शिव नामक नैसर्गिक शुभ योग है। परिग योग की पूर्वार्ध घटिया शुभ कार्यों में तयाजय है जो निकल चुकी है। करण बालव नामकरण प्रातः आठ उनतालीस तक, तदनंतर कौलव व तैतल आदि करण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज कालाष्टमी मेला केसरिया मेवाड़ राजस्थान, वर्षी तप प्रारंभ जैन तथा ऋषभ देव जयंती है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा धनु राशि में रात्रि चार सैंतीस तक, तदनंतर मकर राशि में होगा। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से अपराह्न तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। राहुकाल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन हर्षल कृतिका नक्षत्र के प्रथम चरण में प्रवेश शाम छह अड़तालीस पर।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय तिथिवार नक्षत्र व योगानुसार आज किसी शुभ व मांगलिक कार्य आदि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। श्रेष्ठ चौघड़ी आज प्रातः नौ पच्चीस से दोपहर बाद दो तीन तक चर लाभ व अमृत तथा अपराह्न तीन छत्तीस से शाम पाँच आठ तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह छह से दोपहर बारह पचपन तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम धा, फा, ढा, भे, भो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। रात्रि चार सैंतीस तक जन्मे जातकों की जन्म राशि धनु व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि मकर है। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति व मकर राशि के स्वामी शनिदेव हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, उपकारी, सर्वप्रिय, होशियार, उदार, स्वाभिमानी, शत्रुहंता और सभी तरह से कार्यकुशल होते हैं। इनका भाग्योदय अट्ठाईसवें वर्ष में होता है। जातकों के उत्साह में वृद्धि होगी, प्रगति में आ रही समस्याओं का समाधान होगा, प्रतियोगी क्षेत्र में सफलता मिलेगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।